हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब एंड बेटा वंस अगेन सभी लोग को बेटा वेलकम। तो भैया बहुत कुछ आप लोग SSC JE 2023 के बारे में जान चुके होंगे, वो पहले जैसा नहीं रहा अब, है ना। लेकिन बेटा मैं चाहता हूं कि भैया जो मेजर चेंजेस है उस पर आपका ध्यान रहना चाहिए। बाकी बेटा बातें तो बहुत सारी हो रही हैं, ठीक है। तो याद रखिए SSC JE 2023 में जो आपको अपने दिमाग में रखना है पढ़ाई करते वक्त मेजर चेंजेस जो है बेटा वो ध्यान से याद रखिएगा। चुपचाप से डायरेक्ट बेटा पॉइंट पे आते हैं और बात करते हैं कि भैया मेजर चेंजेस क्या क्या हुए हैं SSC JE में, ठीक है। पहला बेसिक चेंज क्या भैया, पहले जो SSC JE पुराना हुआ करता था, आज कल से पहले 26 आपका जुलाई से पहले, उसमें क्या था, पेपर 1 ऑब्जेक्टिव 200 मार्क्स का, पेपर 2 डिस्क्रिप्टिव लिखने वाला 300 मार्क्स का पहले। अब जो नया SSC JE का पैटर्न आया है उसमें क्या है, पेपर 1 ऑब्जेक्टिव है 200 मार्क्स का है, पेपर 2 भी क्या हो गया है बच्चा, ऑब्जेक्टिव हो गया, जो कि पहले क्या था डिस्क्रिप्टिव था, लिखने वाला था, अब ये ऑब्जेक्टिव हो गया। मार्किंग स्कीम में कोई भी चेंज नहीं हुआ बेटा, जो पहले मार्किंग स्कीम था वही मार्किंग स्कीम अभी भी है। ओनली डिफरेंस इज दैट पहले डिस्क्रिप्टिव था पेपर 2, अब क्या है बच्चा वो ऑब्जेक्टिव बन गया। ये पहला चेंज है जो कि आपको ध्यान रखना है। अच्छा, दूसरा पॉइंट, दूसरा चेंज बेटा क्या आया है कि पहले भैया पेपर 1 में जो आपका निगेटिव मार्किंग होती थी वो वन बाय फोर होती थी, मतलब 0.25 कट हो जाता था। पेपर 2 में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती थी पुराने वाले में। अब जो नया हुआ है उसमें क्या भैया आपका पेपर 1 में भी वन बाय थर्ड मतलब 0.33 कट जाएगा नंबर निगेटिव का, और बेटा यहां पर पेपर 2 में भी क्या हो गया है, निगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस हो चुका है जो कि पहले नहीं था। तो यहां पे भी कितना बेटा 0.33 मार्क्स रिड्यूस हो जाएगा, मतलब कि भैया निगेटिव मार्किंग की वैल्यू थोड़ा बढ़ गई है, ज्यादा मार्क्स काटेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये मेजर चेंज है। दूसरा नंबर। अच्छा, तीसरा भैया क्या उसके टाइम ड्यूरेशन में कोई चेंज हुआ है? नहीं। पेपर 1 भी पहले 2 आवर का था, अभी भी 2 आवर का है। पेपर 2 भी पहले क्या था, 2 आवर का था, अभी भी 2 आवर का है। अच्छा, the only difference that paper 2 descriptive था पहले, अब वो ऑब्जेक्टिव हो गया है। चलो ठीक है भैया, ये बात समझ में आ गई। अच्छा, ये तीसरा आपको ध्यान रखना दिमाग में। चौथा बेटा बहुत हवा उड़ा रहा है, क्या गेट और SSC JE का पेपर 2 सेम लेवल का? तो भैया फिर से मैं कह रहा हूं बेटा कि कैलकुलेशंस पर ध्यान दीजिए। क्या भैया, गेट 65 क्वेश्चंस आते हैं, 3 घंटे मिलते हैं, एक क्वेश्चन करने के लिए अप्रोक्सीमेट 3 मिनट, ठीक है। SSC JE पेपर 2 100 क्वेश्चन आएंगे, 2 घंटे मिलेंगे, एक क्वेश्चन को करने के लिए अप्रोक्सीमेट 1.2 मिनट। तो क्या तुमको लगता है कि यार दोनों का लेवल सेम होगा? तो इसलिए बेटा हवाबाजी करने से अच्छा है पढ़ाई पे ध्यान दो, ज्यादा प्रिडिक्शन करने से अच्छा है पढ़ाई पे ध्यान दो। बात सामने रखी है आपके सामने, ये सब देखकर अपनी पढ़ाई पर ध्यान से लग जाओ। बुक्स जो भी खरीदनी है बेटा खरीद लो, और बहुत जल्दी आप लोग को इसके बारे में और भी चीजें देखने को मिलेंगी, बड़ी बड़ी बातें देखने को मिलेंगी, लेकिन ये ही जो है आपको अपने दिमाग में रखना है बेटा और पढ़ाई पर लग जाना, because only study will going to give you the selection, nothing else. Take care of self, thank you so much.